नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक महत्वपूर्ण औषधि जड़ी बूटी के बारे में बताऊंगी, जिसका नाम है ब्रह्मदंडी। यह ब्रह्मदंडी पूरे भारत में पाई जाती है। ये आपके आसपास भी होती होगी, लेकिन जानकारी के अभाव के कारण आप इसे अनदेखा कर देते होंगे। एक खेत खलिहान, सड़कों के किनारे तथा खंडहरों में पाई जाती है। ये हर जगह बड़ी आसानी से खरपतवार के रूप में आपको मिल जाएगी। आप इसको देख लीजिए और अच्छे से पहचान लीजिए। यह पौधा कांटेदार होता है और ज़मीन पर ज़्यादा फैलता है। जानकारी के अभाव में बहुत लोग ऊँट कटारा को भी ब्रह्मदंडी मान लेते हैं, लेकिन मैं बता दूं कि जानकारी सही रखना चाहिए, तभी किसी जड़ी बूटी का इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन वास्तव में ये जो आप देख रहे हैं, यही आयुर्वेद में बताई गई ब्रह्मदंडी है। इसके पत्ते दो से छः इंच लंबे होते हैं और एक से दो इंच चौड़े होते हैं। इसमें गुलाबी या हल्का जामुनी रंग का पुष्प लगता है। ये औषधि पहाड़ी प्रदेशों में सबसे ज़्यादा उत्पन्न होती है। ब्रह्मदंडी भारत को बांधने वाली सबसे सर्वश्रेष्ठ औषधि मानी जाती है। इसका संस्कृत नाम ब्रह्मदंडी और अजदंडी है। हिंदी तथा मराठी में भी इसे ब्रह्मदंडी कहते हैं और गुजराती में तेलकंटा कहते हैं। बंगाली में ब्राह्म ब्राह्मण दंडी कहते हैं। आयुर्वेद के अनुसार ब्रह्मदंडी कटु और उष्ण प्रकृति की है। यह कफ, सूजन और वायु का नाश करती है। यह विषम जर, कंठमाला और उन्माद रोग का नाश करती है। औषधि के रूप में इसके पूरे पंचांग का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा ये श्वास रोग और मिर्गी में बहुत ही फायदेमंद होती है। दोस्तों, इसका सबसे बड़ा गुणधर्म है कि ये नपुंसकता को भी मिटाती है और काम शक्ति को बढ़ाती है। ये दिमाग को भी शांत करती है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि इसका प्रयोग किस प्रकार से करना है। दोस्तों, इससे पहले अगर आपको हमारी वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, यह अगर आपको ताज़ी मिल जाती है तो आप इसको ला करके साफ पानी से अच्छे से धो लें। फिर इसके पंचांग का रस निकाल करके 20 ग्राम की मात्रा में सुबह खाली पेट सेवन करना चाहिए। यह बहुत ही स्वाद में कड़वी होती है। इसके अलावा इसके पंचांग को छांव में सुखा करके इसका पाउडर बना लें और 5 ग्राम की मात्रा में इसमें मिश्री मिला करके इसका दूध के साथ सेवन कर सकते हैं। इसका कुछ हफ्तों तक सेवन करने से शरीर में स्फूर्ति आ जाती है और नपुंसकता मिट जाती है। इसके अलावा इसके चूर्ण को शहद में मिला करके चाटने से खांसी और दमा में बहुत ही लाभ होता है। जिन लोगों को उन्माद की बीमारी है उनके लिए ये औषधि किसी चमत्कार से कम नहीं है। उसके लिए आप क्या करें कि इसके पंचांग को पानी में उबाल करके और इसके साथ इसमें पाँच दाने काली मिर्च का मिला करके रोज सुबह खाली पेट पिलाएँ। इसको पीने से शुरुआती दौर में उल्टी की शिकायत हो सकती है, लेकिन बिना घबराए इसका प्रयोग चालू रखें। दोस्तों, भोजन में सिर्फ़ दूध का ही सेवन करना चाहिए। इसका लगातार 20 दिनों तक सेवन करने से उन्माद रोग ठीक हो जाता है। ब्रह्मदंडी के ताजे पत्ते का रस निकाल करके सेवन करने से ज्वर मिटता है। इसके जड़ को ला करके साफ़ पानी से धो लें और चावल के पानी के साथ पीने से और इसका लेप लगाने से कंठमाला मिटती है। इसके अलावा ये सफ़ेद दाग और त्वचा रोग में बहुत ही लाभकारी है। तो दोस्तों, मैं आशा करती हूँ कि आज की यह जानकारी आपके जीवन में लाभकारी सिद्ध हो। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ और ज़रूरतमंदों के साथ शेयर करें। फिर जल्द मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना ध्यान रखिए।